Welcome back बच्चों, कैसे हो सब आप? आज आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मोल कंसेप्ट। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये वाला टॉपिक। मोल कंसेप्ट होता क्या है? वैसे तो लास्ट टाइम मोल की एक यूनिट आई थी, मोल होता क्या है। मोल जो है वो ज़्यादातर स्मॉल नंबर ऑफ पार्टिकल जो होते हैं ना, स्मॉल पार्टिकल जिसे हम काउंट नहीं कर सकते, जिसकी हमने नॉलेज गेन करनी है बेटा, उसके लिए मोल कंसेप्ट होता है। जब एवोगैड्रो, एवोगैड्रो जो साइंटिस्ट है उसने वन मोल के अंदर जो नंबर ऑफ पार्टिकल बताए थे वो बताए थे six point zero two two into ten की power twenty three number of particle. ये जो नंबर ऑफ पार्टिकल जो लिख रहा हूँ यहाँ पर, पार्टिकल का मतलब है बेटा एटम भी हो सकते हैं, एटम्स हो सकते हैं, मॉलिक्यूल हो सकते हैं, या कोई इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, या कोई आयंस हो सकते हैं। ये पार्टिकल्स का मतलब ये रहेगा कि एक मोल में इतने पार्टिकल फिक्स हैं। तो इसी से रिलेटेड हमने पार्टिकल्स फाइंड आउट करने होते हैं जो कम संख्या के अंदर, मतलब जो स्मॉल साइज, स्मॉल साइज और लार्ज नंबर, ठीक है, जिसका साइज छोटा होता है और उनकी जो संख्या होती है जो सबसे ज़्यादा होती है, उन्हीं की नॉलेज को गेन करना ही मोल कंसेप्ट कहलाता है, ठीक है। To study the knowledge of small particles which are occur in large number, that is called mole concept. अब देखो मोल कंसेप्ट अगर हम एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, एनसीईआरटी की शुरू की जो लाइनें हैं वो यही बातें बता रही हैं कि एटम्स और molecules are extremely small in size and their number in even their number in even a small amount of any substance really very large. मतलब कहता है कि स्मॉल अमाउंट में भी उनके नंबर ज़्यादा मिलते हैं, उसे हम क्या नाम बोलते हैं बेटा, मोल कंसेप्ट का नाम दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ तक समझ आया आपको ये मतलब क्या बता रहा है। जैसे कि हम हमारी डेली लाइफ में हम एक दर्जन कुछ आइटम्स लेते हैं, उसमें हम ट्वेल्व आइटम लेंगे। जैसे अब आजकल स्कूल ओपन होंगे, हम वन डजन कॉपी लेके आएँगे ट्वेल्व। कुछ आइटम्स हैं जैसे स्कोर के लिए वर्ड आता है ट्वेंटी आइटम, ग्रोस के लिए वन फोर्टी फोर आइटम। ये कुछ स्पेसिफिक वर्ड्स गिवन है। ये वाले जो वर्ड्स हैं ये बड़े जो पार्टिकल जिसे हम आसानी से गिन सकते हैं ना बेटा, उनके लिए ये वाली बातें दी गई हैं। पर जो मोल है वे उनके लिए दिया जाता है, जिनके नंबर ज़्यादा मिलते हैं और जिनके नंबर ज़्यादा होते हैं स्मॉल साइज होते हैं, ठीक है। तो मोल एक ऐसा यूनिट में काउंट हुआ था और ये एक ज़्यादातर इसको जो यूनिट ली जाती है वो हम लेते हैं M O L, mole M O L ही लिखेंगे। और इस मोल की जो यूनिट आपने लेनी है बेटा वो क्या लिखोगे आप, एम ओ एल लिखोगे, एम ओ एल, ठीक है। अगर हम बात करें एक मोल की क्या डेफिनेशन है, डेफिनेशन से रिलेटेड अगर हम बात करें, one mole, one mole is the amount of substance that contain as many particle और entity as there are atom in exactly 12 gram of carbon 12 isotope. मतलब एक मोल की जो डेफिनेशन है वो 12 ग्राम कार्बन से ली गई। ये देखा गया कि 12 ग्राम कार्बन में नंबर ऑफ स्मॉल पार्टिकल कितने हैं, ठीक है, नंबर ऑफ पार्टिकल कितने हैं या नंबर ऑफ एंटिटी कितनी है 12 ग्राम कार्बन के अंदर, तभी से मोल कंसेप्ट शुरू हुआ। तो ये इतने सारे एटम का पता कैसे चला, है ना। क्वेश्चन तो ये सारी बातें, अ, माइंड में रहती हैं कि भाई इतनी वैल्यू आई कैसे। तो जैसे ही आगे एक्सपेरिमेंट हुए तो यहाँ पर एक हमने लास्ट टाइम एक स्पेक्ट्रोमीटर का जिक्र आया था, इससे पहले लिए आपको, अ, उसमें लिंक में मिलेगा स्पेक्ट्रोमीटर। स्पेक्ट्रोमीटर बेटा एक मास स्पेक्ट्रोमीटर का यहाँ पर भी जिक्र आ रहा है। मास स्पेक्ट्रोमीटर एक नई खोज है जिसमें हम नंबर ऑफ पार्टिकल की खोज करते हैं। तो यहाँ पर जो मास स्पेक्ट्रोमीटर के द्वारा पार्टिकल्स, पार्टिकल्स इतने सारे पार्टिकल का पता कैसे चला, देखो यहाँ पर अगर हम पूरा पैराग्राफ पढ़ें, the mass of carbon 12, mass of carbon 12 atom को डिटरमाइन किया गया, मतलब कार्बन 12 के एक एटम का मास का डिटरमाइन किया गया, कार्बन 12 के एक एटम का मास डिटरमाइन किया गया मास स्पेक्ट्रोमीटर के द्वारा, वो था 1.992648 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री ग्राम। बेटा ये एक एटम का मास है कार्बन 12 के, ठीक है। तो 12 ग्राम, तो 12 ग्राम कहता है, और हमें पता है कि knowing that 1 mole of carbon weight 12 gram, एक मोल में कितना कार्बन का ग्राम बताया गया, 12 ग्राम, ठीक है। एक मोल में कितना कार्बन बताया गया, कितने ग्राम बताया गया, 12 ग्राम, ये फिक्स है, ध्यान देना। अब नंबर ऑफ एटम देखने थे, नंबर ऑफ एटम क्या करा, 12 ग्राम, 12 ग्राम को एक एटम से डिवाइड कर दिया, एक एटम के वेट से डिवाइड कर दिया, ग्राम से ग्राम कट गया तो कितनी वैल्यू आ गई, six point zero two two ten की पावर ट्वेंटी थ्री एटम्स और मोल। ये बेटा डिवाइड में है मोल, मोल का मतलब है एक मोल में इतने नंबर ऑफ पार्टिकल आ गए।
ये कैसे करा दोबारा से देखो, एक एटम का मास निकाला पहले तो, कार्बन के एक एटम का मास था इतना 1.99 टेन की पावर 23 ग्राम, माइनस में 23 ग्राम, और एक मोल में कितने ग्राम होते हैं, 12 ग्राम। अब यहाँ पर नंबर ऑफ पार्टिकल निकालने थे 12 ग्राम के अंदर, ठीक है, 12 ग्राम के अंदर पार्टिकल निकालने थे, तो 12 को एक ग्रा एक एटम के मास से डिवाइड कर दिया, तो इससे क्या निकल आया, नंबर ऑफ एटम निकला, जिसे हम बाद में इसको नाम दिया गया एवोगैड्रो कांस्टेंट के नाम से नाम दिया गया। देखो बच्चों, अगर ये बातें समझ ना आई हो तो एक बार फिर दोबारा से एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि इतने एटम कहाँ से आए। जैसे कि मास स्पेक्ट्रोमीटर से पता चला कि एक एटम और कार्बन 12 का वेट था इतना, ठीक है, 12 ग्राम कार्बन था, क्योंकि हमें पता है 12 ग्राम कार्बन किसके बराबर होता है बेटा, 1 मोल के। तो 12 ग्राम कार्बन जो है, 12 ग्राम कार्बन, उसमें हम नंबर ऑफ एटम निकाल सकते हैं आसानी से। इतना वजन तो मतलब एक एटम, तो 12 ग्राम में कितने एटम्स हो सकते हैं ये तो फाइंड आउट किया जा सकता है ना। 12 डिवाइड में, जैसे हम मैथ में करते आए, तो ये वाली वैल्यू आ गई। डिवाइड करने के बाद जस्ट ए रिमेंबर, आपको सोल्व करके थोड़ा ही दिखाना है, ये आपको याद रखना है। इतनी वैल्यू मतलब 12 ग्राम में इतने नंबर ऑफ पार्टिकल आ गए, 12 ग्राम में इतने पार्टिकल आ गए, तो 12 ग्राम किसके बराबर होता है, एक मोल के। तो एक मोल में नंबर ऑफ पार्टिकल कितने आ गए, six point zero two two ten की पावर ट्वेंटी थ्री। तो इसी वैल्यू को बाद में क्या नाम दिया गया बेटा, एवोगैड्रो कांस्टेंट, जिसे हम एन ए से डिनोट करते हैं। ये एमिडो एवोगैड्रो के ऑनर में इनको इसका नाम दिया गया। और ये जो अप्रिशिएट किया गया लार्जेस्ट नंबर ऑफ, लार्जेस्ट जो नंबर हैं उनको हम इस वे में अगर लिखें तो एक साइंटिफिक टर्म में, साइंटिफिक नोटेशन में याद रखना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए जो हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था साइंटिफिक नोटेशन, तो 10 की पावर में ले जाना इसको आसानी से याद किया जा सकता है। तो अब यहाँ पर 1 मोल किसी भी चीज़ का है, तो बेटा 1 मोल की अगर हम बात करें, 1 मोल, तो 1 मोल किसी भी चीज़ का क्यों ना हो, 1 मोल हाइड्रोजन एटम का, 1 मोल वाटर मॉलिक्यूल्स, बेटा उनके अंदर पार्टिकल जो है ना वो हमेशा कांस्टेंट रहेंगे, ये बात ध्यान देना। Six point zero two two ten की पावर ट्वेंटी थ्री, वन मोल, जो अब 1 मोल का जो कंसेप्ट है जो कार्बन से अब निकल कर आगे जा चुका है। पहले कार्बन 12 तक ही सीमित था, फिर धीरे धीरे 1 मोल को स्टैंडर्ड मानकर उसको पूरा ही, अ, इसमें 1 मोल में लगभग नंबर ऑफ पार्टिकल्स को सेम रख दिया गया। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, देखो 1 मोल, One mole of hydrogen. कितने पार्टिकल हैं बेटा? वन मोल में कितने पार्टिकल थे? Six point zero two two ten की power twenty three number of atoms या पार्टिकल। एटम लिख सकते हो या आप मॉलिक्यूल लिख सकते हो, ठीक है। अगर यहाँ पर वन मोल ऑफ वाटर की बात करते हैं, वन मोल ऑफ वाटर, तो अभी ये फिक्स है six point zero two two ten की पावर ट्वेंटी थ्री। ये जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स आ रहे हैं, जैसे कार्बन का हमने निकाले हैं बारह ग्राम को डिवाइड करा, बिल्कुल वैसे ही इनका, इनके नंबर ऑफ एटम का एक, एक एटम का मास निकाला और उनको टोटल से डिवाइड, टोटल मास में से एक एटम के मास से डिवाइड कर दिया। ये स्पेक्ट्रोमीटर टेक्निक से ही पॉसिबल हुआ। तो ये वाली वैल्यू कांस्टेंट है तो हमें याद ही रखनी है, ठीक है। तो याद रखने में ही हमारे लिए अच्छा मानूंगा मैं तो, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस इस लेवल में बच्चों के मन में रहते हैं कि ये चीज़ें क्या हैं। तो ये सारे हायर लेवल के टॉपिक्स हैं स्पेक्ट्रोमीटर्स, जिनको जानने के लिए आपको हायर एजुकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। अभी जो ज़रूरत है सिर्फ कुछ तय मानकों के अनुसार जो वैल्यू ऑलरेडी डिसाइड की गई है तो उसी को याद रखना ही हमारे लिए सही रहेगा। तो यहाँ पर अब यहाँ पर मोल को हमने थोड़ा सिंपल वे में बताया, कुछ इसके न्यूमेरिकल्स भी लेंगे अभी मोल से रिलेटेड। ये वाली जो वीडियो है सिर्फ मोल से ही रिलेटेड है बच्चों, ये बात ध्यान देना, इसमें कोई और ऐड नहीं करेंगे। अब यहाँ पर the mass of one mole of substance in gram, अगर मास ऑफ वन मोल, जो मास ऑफ वन मोल रहेगा किसी भी सब्सटेंस का, उसको ग्राम में लेते हैं ना, तो उसको नाम दे दिया जाएगा मोलर मास। ठीक है बेटा, मोलर मास की बात करेंगे अब यहाँ पर। तो ये कहता है कि जब मास ऑफ वन मोल को अगर ग्राम में ले लें, देखो आप पानी का मोलर मास निकालते हो, हाइड्रोजन का दो लेते हैं, ऑक्सीजन का सोलह, तो हमने पीछे इसे पहला यूनिट में पीछे क्या लिखा था, अठारह यू लिखा था, ठीक है। अब इसी जो अब यहाँ पर ये क्या है कि वन मोल है, वन मोल है यहाँ पर वाटर, क्योंकि अठारह जो है ना बेटा, अठारह वन मोल माना जाएगा। अब इसी के पीछे अगर हम ग्राम लगा दें, अठारह ग्राम वन मोल जो भी होगा वाटर का अठारह ग्राम लगा दें, तो इसको हम क्या नाम बोलेंगे, मोलर मास का नाम देंगे। क्या नाम देंगे, मोलर मास। अब बेटा देखो अठारह ग्राम कैसे आया, अब अठारह ग्राम तो हमने वन मोल की इक्वल रख दिया, तो इसमें कितने नंबर ऑफ पार्टिकल हैं, नंबर ऑफ पार्टिकल वही सेम है six point zero two two ten की पावर ट्वेंटी थ्री, और ये एक मोल के बराबर रहेगा। जितना मोलर मास रहेगा सारे वन मोल के इक्वल ही रहेंगे। अब ये बातें जानने के लिए एक फॉर्मूला दिया गया मोल निकालने का, इसमें मोल फॉर्मूले में ध्यान देना बेटा। मोल का फॉर्मूला था गिवन वेट बाई में गिवन वेट बाई में मोलिकुलर या मोलर मास ले सकते हो या मोलिकुलर मास ले सकते हो, ठीक है। अब आपने हमारे पास मान लो अठारह ग्राम पानी है, अठारह ग्राम पानी ले लिया, इसमें क्वेश्चन आ जाए फाइंड आउट मोल, मोल निकालो। तो 18 ग्राम मोल में कितने, 18 ग्राम पानी में कितने मोल होंगे? देखो मोल निकालने का फॉर्मूला क्या है, गिवन वेट कितना दे रखा है बेटा 18 ग्राम, और मोलर मास कितना पानी का, वो भी 18 ही होता है। निकाल के देखो जैसे ऊपर निकाला तो 18 से 18 कैंसिल हुआ तो कितना आ गया बेटा 1 आया, 1 का मतलब 1 मोल, तो 18 ग्राम जो था उसमें एक मोल मिलेगा। 18 ग्राम जितना मोलर मास होगा बेटा उसके पीछे अगर ग्राम लगा दे तो वो मोलर मास बन जाता है। अगर मान लो कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे मान लो मैं कह दूँ चालीस ग्राम, चालीस ग्राम सी ओ टू में नंबर मोल कितने, अभी पहले हम मोल निकालेंगे फिर नंबर ऑफ पार्टिकल निकालेंगे। चालीस ग्राम, forty four gram C O two में मोल कितने, बेटा मोल निकालने के लिए अभी फॉर्मूला बताया आपको, गिवन वेट बाई में मोलर मास। तो गिवन वेट कितना है 44 ग्राम, और इसका मोलर मास निकालो सी ओ टू का, कार्बन का कितना होता है बेटा 12, ऑक्सीजन का 16, 16 दूनी बत्तीस, बत्तीस और बारह फोर्टी फोर, फोर्टी फोर आ गया बेटा। अब 44 नीचे ले जाओ, डिवाइड कर दो, कितना आ गया 1 मोल, तो 44 ग्राम में कितना आ गया 1 मोल। मतलब जितना, जितना इनका मोलर मास होता है, जो भी सब्सटेंस का मोलर मास जो रहेगा बेटा वही एक मोल के इक्वल माना जाएगा। अंडरस्टैंड, जितना मोलर मास रहेगा उतना 1 मोल माना जाएगा। अब ऐसे क्वेश्चंस हमें आगे करने हैं मोल कंसेप्ट से रिलेटेड। अब देखो मान लो हमने नंबर ऑफ पार्टिकल्स निकालने हैं, ठीक है बेटा, क्या निकालने हैं नंबर ऑफ पार्टिकल। मैं आपको कह दूं कि फोर्टी, फोर्टी ये ले लो, हाँ फोर्टी ग्राम कास्टिक सोडा है, ठीक है, फोर्टी ग्राम कास्टिक सोडा है, तो इसमें नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने हैं, नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने रहेंगे, तो 44 ग्राम है, तो पहले आप क्या निकालोगे मोल। मोल निकालने का फॉर्मूला क्या बेटा, गिवन वेट कितना है 40 ग्राम। आप कास्टिक सोडा एन ए ओ एच का आप क्या निकालोगे मोलर मास। सोडियम में कितना होता है बेटा 23, ऑक्सीजन का 16, हाइड्रोजन का 1, कितना आ गया 40 आ गया। तो फोर्टी, फोर्टी डिवाइड करो बेटा कितने आ गए मोल में, तो 40 ग्राम कास्टिक सोडा में एक मोल होता है, और एक मोल में नंबर ऑफ पार्टिकल कितने होते हैं six point zero two two ten की पावर ट्वेंटी थ्री। तो इसका आंसर क्या हुआ, ये आंसर आ गया नंबर ऑफ पार्टिकल। तो हमने पहले क्या निकाला मोल, हमने पहले क्या निकाले बेटा मोल निकाले, और हमें जितने भी मोल आए, अभी एक मोल आया और एक मोल में नंबर ऑफ पार्टिकल फिक्स होते हैं, वो तो हमें याद है ही सही। तो 40 ग्राम कास्टिक सोडा में नंबर ऑफ पार्टिकल कितने हुए six point zero two two in ten की पावर ट्वेंटी थ्री एवोगैड्रो कांस्टेंट के बराबर ही होंगे, ठीक है। अगर मान लो 40 ग्राम की बजाय हम 80 ग्राम ले लेते, थोड़ा आप अलग ले लेते हैं। इसमें number of particle find out करने हैं, ठीक है। नंबर ऑफ पार्टिकल इसमें फाइंड आउट करेंगे तो बेटा पहले वही आप क्या निकालोगे, मोल। गिवन वेट कितना है, 480, मोलर मास कितना था, 40, कितने आ गए, 2 मोल। जैसे कि आपको पता है 1 मोल में नंबर ऑफ पार्टिकल कितने हैं, इतने हो गए, ठीक है। अब आपने आपका मोल कितने बेटा, 2, तो 2 मोल में नंबर ऑफ पार्टिकल कितने होंगे, आप 2 से मल्टीप्लाई कर दो, डबल आ जाएगा आंसर, ठीक है। 10 की पावर 23, 4 4 0 12, तो बारह point zero four four into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। तो नंबर ऑफ पार्टिकल तो क्या होंगे, डबल ही तो काउंट होंगे ना, ठीक है। बात समझ आ रही है बेटा। अब एक जो फॉर्मूला और लिखने जा रहा हूँ उसको, उसको याद रखना। मोल को हम हमेशा छोटे एन से डिनोट करते हैं, गिवन वेट को डब्ल्यू से, मोलर मास को कैपिटल एम से डिनोट करते हैं, ठीक है। हमने जब आपको मोल निकालने हो, गिवन वेट और मोलर मास दे रखा हो, तो आपने ये याद रखना है फॉर्मूला। अगर इसके अलावा कुछ नंबर ऑफ पार्टिकल और निकालने की अगर बात चले तो मोल को एन, नंबर ऑफ पार्टिकल को हम एन से और एवोगैड्रो को एन ए से। बेटा ये वाला फॉर्मूला जो है ये आपकी नाइन्थ क्लास में है, क्लास नाइन्थ में गिवन है ये वाला। आपने अगर अच्छी तरह करा हो तो आपको पता चलेगा number of particle by N A. अब देखो मोल को एन, ये दोनों फॉर्मूले मोल को हम इक्वल रख दें तो फाइनली फॉर्मूला आपके लिए क्या बनेगा, N by N A equal to weight by molar mass. तो फाइनली फॉर्मूला ये आ गया बेटा। मोल के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो ये वाला फॉर्मूला आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो, तो आपका आंसर कभी गलत नहीं होगा। हो सकता है कि एन निकालना हो, नंबर ऑफ पार्टिकल्स निकालने हो, एवोगैड्रो नंबर कॉन्स्टेंट्स हैं, वेट निकालना हो या मोलर मास निकालना हो, उनमें से क्वेश्चन को रीड करो और कुछ भी आप निकाल सकते हो। अपनी जो ncert के अलावा कोई और किताब उसके अंदर मोल कंसेप्ट से रिलेटेड बहुत सारे न्यूमेरिकल्स मिलेंगे, आप उनको बेटा ट्राई करो। इस फॉर्मूले को लगाकर मेरे ख्याल में तो मोस्टली क्वेश्चन आपके सोल्व हो जाएँगे। एक आधा क्वेश्चन रह जाए वो बात अलग है, पर ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके सोल्व हो जाएँगे। तो बेटा आज की वीडियो मोल कंसेप्ट के ऊपर है, तो इसको आप अच्छी तरह रीड करो, हर एक टॉपिक को ncert से पढ़ो और दूसरी अदर किताब जो है आपके पास उससे रीड करो। ये काफ़ी आपके लिए वैसे मोल कंसेप्ट जो है very very important topic for plus one class.